हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एयरटेल सिम की कॉल डिटेल कैसे निकालें, एयरटेल सिम की call history कैसे निकालें, स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि एयरटेल सिम की कॉल डिटेल कैसे निकालें। उसके लिए दोस्तों एयरटेल सिम की कॉल डिटेल निकालने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने मैसेज बॉक्स में चले आना है। मैसेज बॉक्स में यहाँ पर स्टार्ट चैट का ऑप्शन दिख रहा है नीचे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं आप, यहाँ पर आपको डायल करना है वन टू वन यानी एक सौ इक्कीस। इस पर आपको एक मैसेज सेंड करना है। मैसेज क्या सेंड करना है, यहाँ पर लिखना है आपको ई प्री बिल। तो चलिए यहाँ पर हम लिख देते हैं ई प्री बिल। ई प्री बिल आपको कैपिटल लेटर में लिखना है, स्मॉल लेटर में नहीं लिखना है। उसके बाद आपको स्पेस दे देना है, जिस भी महीने का निकालना चाहते हैं तो कॉल डिटेल यहाँ पर वो महीना डाल देना। तो महीने का नाम कैसे डालना है, आपको शॉर्टकट में डालना है। जैसे जनवरी का है तो आपको करना क्या जे ए एन डाल देना है। जहाँ पे मैं निकालने वाला हूँ मई महीने का, तो यहाँ पर स्पेस दे के एम ए वाई मई लिख देता हूँ। उसके बाद स्पेस दे देता हूँ। यहाँ पर आपको करना क्या है, स्पेस दे, फिर से मंथ का नाम लिखते हैं, उसके बाद में भी आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद यहाँ पर अपनी जीमेल आईडी डाल देना है। आपको वो जीमेल आईडी डालना है आपको जिस पर पीडीएफ फाइल जाएगी, यानी कि आपका कॉल डिटेल जो पीडीएफ फाइल में सेव होके आएगा वो आपके उसी जीमेल में जाएगा। तो यहाँ पर एक जीमेल डाल देना आपको। तो चलिए हम अपना जीमेल डाल देते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जीमेल डाल देते हैं। जीमेल डालने के बाद आपको करना क्या है, एयरटेल के सिम से आपको सेंड कर देना है। जो भी आ, आपका एयरटेल वाला सिम है उससे आपको भेज देना है। आपको सबसे पहले ध्यान में रखना है ई प्री बिल कैपिटल लेटर में होना चाहिए और इस ई प्री बिल के बाद में स्पेस होना चाहिए। स्पेस के बाद जब आप महीने का नाम लिखेंगे उसके बाद में भी स्पेस होना चाहिए। उसके बाद आपको जीमेल आईडी डालना है। जीमेल आईडी डालने के बाद उसके बाद में आपको कोई भी स्पेस नहीं देना है। उसके बाद आपको एयरटेल सिम से सेंड कर देना है। आप सेंड जैसे ही करेंगे, आपका मैसेज जैसे ही सेंड होगा, चार से पाँच सेकंड या दस सेकंड में आपके पास एक बैक मैसेज आ जाएगा। बैक मैसेज में लिख के आ जाएगा हाई बिल फॉर, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा, for the month of May चौबीस hour been send your email ID. यहाँ पे आपसे इसमें कहा जाएगा कि चौबीस घंटे के अंदर आपके ईमेल आईडी में आपकी कॉल डिटेल हिस्ट्री भेज दी जाएगी, परंतु ऐसा नहीं, आपके जीमेल आईडी पे तुरंत ही आपकी कॉल डिटेल हिस्ट्री आ जाएगी पाँच से दस सेकंड के अंदर। और यहाँ पर आपका जो जीमेल आईडी पे पीडीएफ फाइल आएगी उसका पासवर्ड क्या होगा, यहाँ पर आपके मैसेज थ्रू मैसेज के थ्रू आया हुआ जो पासवर्ड यहाँ पे दिखेगा नीचे, यही पासवर्ड होगा आपका। जैसे कि आपके मोबाइल के नंबर चार आखिरी के होंगे और आपका जो जन्म तिथि होगा जैसे उन्नीस सौ अट्ठानवे या दो हज़ार चार, दो हज़ार छः ऐसा, तो स्टार्टिंग में वो लगेगा, लास्ट में आपका चार अंक मोबाइल नंबर। तो यहाँ पर जो पासवर्ड है ये पासवर्ड आपको याद कर लेना है। उसके बाद आपको बैक कर देना है। यहाँ से आपको अपने जीमेल में चले आना है।
जीमेल में। जीमेल में आने के बाद यहाँ पर आपको एक बार रिफ्रेश कर देना है अपना जीमेल वही खोल के, जो आपने जीमेल वहाँ पे डाला था उसी जीमेल पे खोल के यहाँ पर रिफ्रेश कर देना। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ई बिल का ऑप्शन आ गया प्रीपेड जो है एयरटेल का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है नीचे की ओर। यहाँ पर जो है आपको एक पीडीएफ फाइल दिखेगी, इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको करना क्या है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते के साथ ही यहाँ पर आपसे पासवर्ड मांगा जाएगा। जो एसएमएस के थ्रू पासवर्ड वहाँ से आया था वही पासवर्ड आपको डाल देना है यहाँ पर। तो चलिए यहाँ पर हम अपना पासवर्ड डाल देते हैं और ओपन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही पासवर्ड डालेंगे आप ओपन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर पूरा कॉल डिटेल निकल के आ जाएगा। किस नंबर पे कितनी बात की गई है, किस समय की गई है, कितना टाइम में किए गई है, यहाँ पर पूरा डिटेल निकल के आ जाएगा और उसका नंबर भी आ जाएगा और कब कब बात हुई है, कितनी बात हुई है, सारा डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपनी call history निकाल सकते हैं एयरटेल सिम की। उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा हमारी जानकारी आपको कैसी लगी। तो जय।